इंदर जी, डीआईसी की बात करें, बहुत सारे लोग जानते हैं कि तरीका क्या है, क्या कुछ होगा, आ, कितने लाख का लोन लेंगे, कितनी सब्सिडी है।
हाँ देखिए, आपने अ, सही बात बोली। गवर्नमेंट की स्कीम्स तो हैं, लेकिन कई बार पहले क्या होता था कि उसकी जो है लोगों को पता उसके बारे में कम होता था, अवेयरनेस कम होती थी।
जी।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि जैसे आपने विकसित भारत की बात की है, तो अभी जैसे विकसित भारत यात्रा, आपको पता होगा कि हर घर में गवर्नमेंट जो है कोशिश की गई है कि हर घर में पहुंचे और हर घर में जाके जो लास्ट यहाँ के जो भी गांव हैं वहाँ पे हर घर में पहुँच के अपनी जो स्कीम्स हैं उनके बारे में लोगों को जो है अवगत करवाएं कि पीएमईजीपी स्कीम है, इसमें कोई ज़्यादा फॉर्मेलिटीज़ नहीं है। इसमें पैन कार्ड, आधार कार्ड और एक अगर आपका बड़ा काम है तो एक दो पेज की आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनानी है, वो भी हम बना के देते हैं यहाँ से। जो नहीं बना पाते हैं हम यहाँ से उनको बना के देते हैं।
जी।
और उसके अलावा जहाँ पे आप काम कर रहे हैं उस जगह के डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अगर आपकी जगह नहीं है, आपकी दुकान नहीं है, तो आप रेंट डीड कर सकते हैं। वो रेंट डीड भी नोटराइज्ड रेंट डीड है। बस यही इसमें डॉक्यूमेंट्स है, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं। जी बिल्कुल सही बात है। जैसे डिजिटल इंडिया से आपको ये फ़ायदा हुआ है कि एक तो आपका सब काम ऑनलाइन हो चुका है।
बिल्कुल।
अब आप ये नहीं है कि हम, आप ऑफिस आएंगे तो आपको पता ही नहीं है कि आपकी फ़ाइल कहाँ पर है।
बिल्कुल।
आप घर बैठ के फ़ोन पे देख सकते हैं कि आपकी फ़ाइल किसके पास है। और एक्स सर्विसमैन।
मतलब 20 लाख का 13 लाख वापस देना है।
जी जी बिल्कुल। आपको ये जो सब्सिडी है ये आपके अकाउंट में तीन साल के बाद आती है।
ओके।
आपने लोन लिया, आपने काम शुरू किया, आसान किश्तों में आपके किश्त बैंक जो है वो सेट कर देगा, आपने किश्तें देनी है।
आसान किश्तों में, जी।
तीन साल के बाद थर्टी फाइव परसेंट, जैसे आप बीस लाख है तो सात लाख रुपया जो है वो आपके अकाउंट में आ जाए। हाँ देखिए, बैंक आजकल जैसे मैंने बताया ना डिजिटल टाइम है, तो आजकल मैनुअल आपको आने की ज़रूरत नहीं होती है।
डिजिटल हो गया है।
वो बैंक करता है कि आपको ऑटोमेटिकली आपकी किश्त जो है महीने महीने आपके अकाउंट से कट जाएगी।
20 लाख का आपने जिक्र बता दिया, 50 लाख का भी क्या यही प्रोसीजर है? वहाँ भी 20%?
बिल्कुल सेम परसेंट। अगर फिफ्टी परसेंट फिफ्टी लैक्स है उसका थर्टी फाइव परसेंट वो जो है आपको मिल जाएगा।
विकसित भारत की बात की जाती है, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस को लेकर जो एक प्रण आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है, उसको लेकर हर तरफ से कोशिशें की जा रही हैं। और दिन प्रतिदिन हम देख रहे हैं, चाहे डेवलपमेंट की बात की जाए या फिर नया रोज़गार शुरू करना हो, इतने ज़्यादा ऑप्शंस जो हैं आम जनता को मिल चुके हैं कि अब उसको परेशानी या चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उनके पास बस एक ऑप्शन नहीं रहा कि अब बैंक में जाएंगे तो लोन लेंगे तो कुछ हो पाएगा, ख़त्म कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। कई सारी ऐसी स्कीम्स हैं जो आज एक मिडिल क्लास से लेकर अगर बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों की बात करें, हर तबके के लोगों को वो फ़ायदा मिल रहा है, सब्सिडियाँ मिल रही हैं। और कई बार तो ऐसा होता है कि इंसान कहता है हम बैंक में गए हैं, हमने दस रुपये उनसे अगर कुछ लिए हैं तो हमें पंद्रह कब हो जाएंगे इंटरेस्ट के साथ पता नहीं, लेकिन स्कीम्स ये कहती हैं कि आपको दस दिए हैं, अब दस ही चुकाइए, ऊपर इंटरेस्ट तो नहीं लगेगा, लेकिन सब्सिडी में आपको काफ़ी चीज़ें राहत मिलेगी। इस सब पे चर्चा करने के लिए हमारे हम आज आए डीआईसी ऑफिस आए हैं, जो कई सारे लोगों को स्टार्टअप को जो है मदद करता है और खुलकर चर्चा करेंगे और कुछ चीज़ें जानने का प्रयास करेंगे। कुछ लोगों को मालूम भी है और कुछ जानने का प्रयास करेंगे। वीरेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ, आपने अपना कीमती समय दिया।
जी शुक्रिया जी।
वीरेंद्र जी, डीआईसी की बात करें, बहुत सारे लोग जानते हैं कि तरीका क्या है, क्या कुछ होगा, आ, कितने लाख का लोन लेंगे, कितनी सब्सिडी है, लेकिन एक समाज का तबका ऐसा भी है जो एंड्रॉयड फ़ोन यूज़र नहीं है, जो शायद अखबार पढ़ता होगा। आपको लगता है कि आज के दौर में इतने ज़्यादा ऑप्शंस लोगों के पास आ गए हैं कि कोई भी व्यक्ति डीआईसी से या फिर और जो स्कीम्स हुई हैं उसे अपना रोज़गार शुरू कर सकता है?
हाँ, देखिए आपने अ, सही बात बोली। गवर्नमेंट की स्कीम्स तो हैं, लेकिन कई बार पहले क्या होता था कि उसकी जो है लोगों को पता उसके बारे में कम होता था, अवेयरनेस कम होती थी।
जी।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि जैसे आपने विकसित भारत की बात की है, तो अभी जैसे विकसित भारत यात्रा आपको पता होगा कि हर घर में गवर्नमेंट जो है कोशिश की गई है कि हर घर में पहुंचे और हर घर में जाके जो लास्ट यहाँ के जो भी गांव हैं वहाँ पे हर घर में पहुँच के अपनी जो स्कीम्स हैं उनके बारे में लोगों को जो है अवगत करवाएं। और हमने भी इस विकसित यात्रा के दौरान जो है हम हर पंचायत में गए हैं, हर गांव में गए हैं, वहाँ पे हर हमारी जो भी स्कीम्स हैं वो हमने लोगों को बताई हैं। उसके अलावा भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो है कंटिन्यूसली अवेयरनेस कैंप्स लगते हैं। जैसे हर हफ्ते आप देखेंगे कि अलग अलग ब्लॉक्स में जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक कैंप लगता है, जिसमें डीसी डिप्टी कमिश्नर जो है वो उसको हेड करते हैं और लोगों की परेशानियां सुनते हैं और जो हमारी अपनी स्कीम्स हैं वो हम लोगों को बताते हैं। तो हमने मीडिया के थ्रू भी, जैसे आप मीडिया के थ्रू हम कोशिश करते हैं कि हमारी जितनी भी स्कीम्स हैं वो लोगों तक पहुंचें और लोग जो हैं, जो जेन्युइन लोग हैं, जिनको कि इनको सही में उनकी ज़रूरत है, वो उन तक हमारी बात पहुंचे और हमारे पास आएँ और अपना जो है इस स्कीम्स का फ़ायदा उठाएं।
जी। सर, एक बात जानना चाहेंगे, जो सबसे पहले एक आम व्यक्ति के जहन में सवाल आता है कि अगर हम किसी भी स्कीम के लिए जा रहे हैं, हम कोई पैसे लेने जा रहे हैं अपना रोज़गार शुरू करने के लिए, फॉर्मेलिटीज़ क्या रहेंगी? कहीं इतनी फॉर्मेलिटीज़ तो नहीं है जैसे बैंक वाले कहते हैं आप ये लेके आइए, वो लेके आइए। एक कोई भी किसी भी चीज़ के लिए जा रहा है अप्लाई करने के लिए, एक साधारण सी फॉर्मेलिटी क्या है?
हाँ देखिए, <clears throat> मैंने पहले भी मीडिया में हर जगह हम जो हमारे भी जो Facebook है या Twitter है, हम लगातार हम डालते रहते हैं मैसेज, लोगों को बताते रहते हैं कि पीएमईजीपी स्कीम है, इसमें कोई ज़्यादा फॉर्मेलिटीज़ नहीं है। इसमें पैन कार्ड, आधार कार्ड और एक अगर आपका बड़ा काम है तो एक दो पेज की आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनानी है, वो भी हम बना के देते हैं यहाँ से। जो नहीं बना पाते हैं हम यहाँ से उनको बना के देते हैं।
जी।
और उसके अलावा जहाँ पे आप काम कर रहे हैं उस जगह के डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अगर आपकी जगह नहीं है, आपकी दुकान नहीं है, तो आप रेंट डीड कर सकते हैं। वो रेंट डीड भी नोटराइज्ड रेंट डीड है। बस यही इसमें डॉक्यूमेंट्स है, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं है इसमें।
एक सवाल इसमें और आता है कि जैसे आपने रेंट डीड का जिक्र किया, क्या किसी के पास अपने घर में ही एक शटर लगा के दुकान खोली है, क्या उसको भी मान्यता मिलेगी?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल। देखिए वो डिपेंड करता है कि आप क्या काम करना चाहते हैं।
जी।
अगर आप छोटा सा बुटीक गांव में खोलना चाहते हैं, ठीक है ना, या कोई छोटा सा पार्लर है, वहाँ पे अलाउ होते हैं।
राइट, या पार्लर खोलना चाहते हैं, छोटा व्यवसाय, या फास्ट फूड हो गया। जी।
लेकिन अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग का या कुछ काम होगा वो वहाँ पे अलाउड नहीं है, क्योंकि उससे क्या है कि मैन्युफैक्चरिंग के काम में साथ वाले लोगों को हो सकता है कि दिक्कत हो जाए उसमें।
वहाँ पर लोड नहीं, दिक्कत आ जाए, वो एक नॉर्म्स रहते हैं जिस तरह इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज के।
जी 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 वो वो देखिए नॉर्म्स हैं, क्योंकि पोल्यूशन के नॉर्म्स ये सब नॉइज़ पोल्यूशन है, ठीक है ना, एयर पोल्यूशन है, इन सब के नॉर्म्स जो हैं उनको फॉलो करने पड़ते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग में तो नहीं, लेकिन अगर जैसे मैंने आपको कहा बुटीक हो गया छोटा सा या पार्लर हो गया, तो वो हम जो है वहाँ पे भी दे सकते हैं।
जी। एक चीज़ आपसे और पूछेंगे, इंडस्ट्रीज़ को लेकर भी बहुत अच्छी स्कीम्स जो है वो निकाल रही है गवर्नमेंट और इसको इन्हांस करने के लिए भी जो है बढ़ावा दिया जा रहा है। जिस तरह वेयर हाउस की फैसिलिटीज़ की बात करें, अ, वैसे ही क्या फॉर्मेलिटीज़ रहेंगी उनको, आपको लगता है इन सब चीज़ों से जो है इन्हांस होगी चीज़ें?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2021 से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है जे एंड के के लिए एक स्पेशल पैकेज दिया है जिसका नाम है N C S S, new central sector scheme.
जी।
इसमें जो है भारत सरकार की मंशा ये है कि जे एंड के में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए और एम्प्लॉयमेंट आए, ताकि हमारे यूटी की जो है डेवलपमेंट हो सके। तो इसके अंतर्गत जो भी नया इंडस्ट्रियलिस्ट आता है, जो भी कोई नया इंडस्ट्री लगाना चाहता है, तो मैं सभी युवाओं से यही कहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि आप अपने आप को सिर्फ P M E G P तक ही सीमित रखें। जो बड़ा काम करना चाहते हैं, जैसे आपकी अगर इन्वेस्टमेंट जो है पचास लाख, जैसे पी एम जी पी में पचास लाख की लिमिट है, अगर आप इससे भी बड़ा काम करना चाहते हैं तो इस स्कीम के आप मत आइए, आप दूसरी स्कीम है हमारी जो अभी बताई एन सी एस एस, इसमें भी आप जो प्लांट एंड मशीनरी लेते हैं उसके ऊपर जोन ए और जोन बी हैं।
जी। जी। जी।
जोन ए में आपको थर्टी परसेंट सब्सिडी मिलेगी और अगर जोन बी में है तो फिफ्टी परसेंट जो है आपको सब्सिडी मिलेगी उसमें। यानी कि अगर आप प्लांट एंड मशीनरी एक करोड़ की लेते हैं तो पचास लाख तक जो है गवर्नमेंट आपको रीइंबर्स करेगी वापस।
एक और एक और आम जनता का सवाल है मन्याल साहब कि जैसे हम जेकेडीआई की बात करें, आ, वहाँ पर एक रहता है कि कईयों का कि हाँ भाई दसवीं पास है इसको इतना लोन मिलेगा, कोई ग्रेजुएशन पास है इतना लोन मिलेगा, क्या ये चीज़ें भी एजुकेशन को लेकर कुछ रिलेटेड हैं?
देखिए, इसमें दस लाख तक का जो लोन है उसमें कोई क्वालिफिकेशन की कोई बात नहीं है, सिर्फ अठारह साल से ऊपर होना चाहिए, बाकी कोई भी इसमें कंडीशन नहीं है।
जी। बिल्कुल।
अगर दस लाख से ऊपर है तो फिर आपको एट्थ पास होना चाहिए, उसमें एट्थ पास की है कंडीशन है। जी।
ये इतनी सारी स्कीम्स जो हैं आम जनता तक पहुंची, उसको लेकर डिपार्टमेंट लगातार प्रयास तो करता ही है। तो क्या फार फ्लंग्स एरियाज़ में भी एक्टिविटीज़ होती हैं इस तरह की, ताकि दूर दूर गांव-गांव तक असली भारत जो है वो गांव में बसता है, तो वहां तक भी ये लोगों को लाभ पहुंच पाए?
जी देखिए, गवर्नमेंट की यही है मंशा है कि हर घर में, हर मैंने आपको जैसे कहा कि गवर्नमेंट का जो है वो ये है कि हर घर में जाके अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करनी है लोगों को। मैं आपको आज की ही बात बताऊं तो जैसे खड़ा बल्ली है जो Jammu डिस्ट्रिक्ट है सबसे दूर का, ठीक है ना, आज वहाँ पे पब्लिक दरबार लगा हुआ है।
जी। दूर का एरिया है।
आज की डेट में वहाँ पे पब्लिक दरबार लगा है। हमारी शबनम कामली मैम है, वो आए हुए हैं वहाँ पे और सारे डिपार्टमेंट्स वहाँ पहुँचे हुए हैं। तो इससे आप पता कर सकते हैं कि कोई भी एरिया जो है हमने नहीं छोड़ा है।
एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा कि एक समय हुआ करता था हम पोस्ट ऑफिस जाएं या किसी भी गवर्नमेंट कार्यालय में जाएं, लोगों की एक सोच बन जाती थी, हम चक्कर लगा लगा के थक जाते हैं, कभी कहेंगे कल आ जाओ, फाइल धूल में पड़ी रहती है। लेकिन जब से डिजिटल इंडिया की बात हो रही है, चीज़ें डिजिटल हो रही हैं, घर पे फ़ोन पे इंसान को पता है पढ़ के मैं अब क्या करूँगा, कैसे अप्लाई करूँगा, तो कहीं ना कहीं आपको लगता है इससे ज़्यादा फ़ायदा लोगों को हुआ है।
जी बिल्कुल सही बात है। जैसे डिजिटल इंडिया से आपको ये फ़ायदा हुआ है कि एक तो आपका सब काम ऑनलाइन हो चुका है।
बिल्कुल।
अब आप ये नहीं है कि हम आप ऑफिस आएंगे तो आपको पता ही नहीं है कि आपकी फ़ाइल कहाँ पर है।
बिल्कुल।
आप घर बैठ के फ़ोन पे देख सकते हैं कि आपकी फ़ाइल किसके पास है, वो किसी मैनेजर के पास है, जन, जनरल मैनेजर के पास है या किसी नीचे असिस्टेंट के पास है। तो आप घर बैठे ही देख सकते हैं और आपको कोई छुपा नहीं सकता अब आपसे कि आपकी फ़ाइल हमें मिल रही है। उसके अलावा <clears throat> जैसे पीएमजीपी और ये है, इसमें आप ऑनलाइन घर बैठे ही आप हमारे पास अप्लाई कर सकते हैं, आपको दफ्तरों के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है।
आम जनता के जहन में सवाल रहता है, जैसे मान लीजिए मैंने दस लाख रुपया लोन ले लिया, अब मुझे चुकाना कितना है, मुझे सब्सिडी कितनी वापस आई, क्या कुछ छूट मिलने वाली है, तो ये क्या पूरा प्रोसीजर है वो थोड़ा सा आप अगर बता दें।
देखिए, पीएमजीपी की स्कीम जो स्कीम है उसमें जो है दो इसमें सेक्टर्स हैं, सर्विस सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। तो सर्विस सेक्टर में आपको 20 लाख तक का लोन मिलेगा मैक्सिमम लिमिट, और मैन्युफैक्चरिंग में आपको 50 लाख तक का।
जी। जी।
इसमें अगर सब्सिडी की बात करूंगा तो सब्सिडी जो है रूरल एरिया में 35% है for all women, SC, ST, जो फिर हैंडीकैप पर्सनस और एक्स सर्विसमैन।
मतलब बीस लाख का तेरह लाख वापस देना है।
जी जी बिल्कुल। आपको ये जो सब्सिडी है ये आपके अकाउंट में तीन साल के बाद आती है।
ओके।
आपने लोन लिया, आपने काम शुरू किया, आसान किश्तों में आपके किश्त बैंक जो है वो सेट कर देगा, आपने किश्तें देनी है।
आसान किश्तों में, जी।
तीन साल के बाद थर्टी फाइव परसेंट, जैसे आप बीस लाख है तो सात लाख रुपया जो है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा।
तो क्या ये जो किश्त है ये ऑटो कट रहेगी या फिर जमा करवानी पड़ेगी या मैनुअली जाकर?
हाँ देखिए, बैंक आजकल जैसे मैंने बताया ना डिजिटल टाइम है, तो आजकल मैनुअल आपको आने की ज़रूरत नहीं होती है, वो बैंक करता है कि आपको ऑटोमेटिकली आपकी किस्त जो है महीने महीने आपके अकाउंट से कट जाएगी।
डिजिटल हो गया है। बीस लाख का आपने जिक्र बता दिया, पचास लाख का भी क्या यही प्रोसीजर है, वहाँ भी ट्वेंटी परसेंट?
बिल्कुल सेम परसेंट, अगर फिफ्टी परसेंट फिफ्टी लैक्स है उसका थर्टी फाइव परसेंट वो जो है आपको मिल जाएगा।
क्या बात है। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। और इस तरह के अफसरान हो जो कितनी डिटेल से जो है सरल भाषा से आम पब्लिक तक अपना संदेश पहुंचा रहे हैं, और इस तरह के अफसरान की ज़रूरत भी है, क्यों नहीं हो। और देखिए आम जनता, मैंने विकसित भारत की बात की, आम जनता को विकास चाहिए, सब कुछ चाहिए, लेकिन उससे पहले घर पर रोटी कैसे चलेगी, रोज़गार कैसे आएगा, हमारे पास सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, अब आगे क्या किया जाए। अब आगे करना है तो आपको इन स्कीमों का लाभ लेना है। तरीके आपके पास जो सरल तरीके से समझा सकते थे वैसे समझाए गए, और आप घर बैठे भी अप्लाई कर सकते हो, दफ्तरों के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। मात्र शायद दस से पंद्रह दिनों में आपका ये हो जाता होगा प्रोसीजर सारा।
जी जी बिल्कुल, हाँ, ये एक हफ्ते में यहाँ से चला जाता है, फिर बैंक में जाता है, बैंक में जो है पंद्रह या बीस दिन में जो आपका केस।
बट ओवरऑल आप महीना लगा के चलो कि महीने के अंदर अंदर आप अपना कोई भी रोज़गार शुरू कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात, जैसे मैंने इनसे सवाल किया था कि अगर आपके घर पर भी छोटी सी दुकान है, उस पर आप फास्ट फूड का काम, कॉस्मेटिक का या पार्लर या कोई छोटा व्यवसाय शुरू करना चाहते हो, तो आपको कहीं और पर दुकान तलाश कर वहाँ पर रेंट डीड बनाकर किराया देने की ज़रूरत नहीं है, अपने घर पे भी जो है वो शुरू कर सकते हो। तो खैर, जो भी लोग इस स्कीम्स का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो वो जल्दी से घर बैठे भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपकी क्वेरीज कुछ हैं तो आप डीआईसी के ऑफिस में आके भी संपर्क कर सकते हैं। आप देखते हैं channel1, राहुल खत्री, नमस्कार।